ग्रैनेट और मार्बल इन दोनों में से अगर आप अपने घर में ग्रैनेट लगाना चाहते हो तो जाहिर सी बात है दोस्तों कि आप अपने घर के लिए बहुत ही अच्छे कॉलिटी का और मजबुत मटेरियल लगवाना चाहते हो पर दोस्तो ज़रूर ये नहीं है कि अगर आप ग्रैनेट चूज करने वाले हो तो हर कोई ग्रैनेट मजबूत ही हो या फिर आपकी ज़रूरत है उस पर खरा उतरे क्योंकि जब भी हम ग्रैनेट पर्चेस करने जाते है तो ग्रैनेट में बहुत सारी क्योंकि जब देदेंगा उसका जो कलर है वो पूरा फेड हो जाएंगा उसकी फिनिशिंग पूरी खराब हो जाएंगी तो दोस्तो इस से बचने के लिए आपको उस पर क्योंकि टेस्टिंग करना बहुत ही जरूरी है जिससे कि आप एक अच्छे कॉलिटी का ग्रैनेट चैन कर सके पर्चेस कर सके तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो दोस्तो जरूर सब्सक्राइब कर दीजे और अगर ये वीडियो आपको पुसंद आता है तो जरूर लाइक कर दीजे तो चलिए हम देखते हैं कि ग्रैनेट पर टेस्टिंग क्या करना चाहिए सबसे पहले दोस्तो हमने एक टेस्ट करना है जो है वीजिबिलिटि टेस्ट दोस्तों जब भी आप आपके जरूरत के अनसर ग्रैनेट की चैन करना चाहते हो चाहे वह फे वहरा हो काला हो लाल हो वाइट हो तो कौन unknowns से ढ़ी टाइब जपर आप ग्रानेट लेना चाहते हो तो सबसे पहले आपने यह चीज़ देखनाु लेणगार यह जगार पशजाह सकता है कई शेड़ आपको डार्क दिख रहे हैं कुछ जगह पर आपको water mask दिखते हैं तो दोस्तो ऐसा आपने नहीं लेना है जो आपने जो भी lines होती है जो भी pattern होते है जो भी बड़े छोटे spots होते है वो बिलकुल भी नहीं होने चाहिए जो भी sheet आप लेने वाले हो उस पर आपको एक ही तरह का pattern दिखना चाहिए साफ और सुत्रा दिखना चाहिए तो दोस्तो इस तरह का कि आपने granite लेना है कि जो visibility test हम कर रहे है मतलब कि आपको जो granite दिख रहा है वो दिखने में काफी अच्छा होना चाहिए लोग नजर अंदास कर देते हैं कि जैसे जब आप granite लेने जाते हो तो उस पर वहुत ही पतले-पतले hairline cracks होते हैं जो आपको जल्दी से दिखते नहीं है पर जब आप उसे गौवर से देखते हो तो आपको पता चलता है कि वहाँ पर एक बहुत ही बारिक-बारिक cracks है उसे हम कहते है hairline cracks वो cracks दोस्तों आगे चलके बड़े लगते हैं और वो shit को आगे चलके तोड़ ड़ते हैं जब भी आप उस shit को बिठालते हो तो वो shit बहुत जल्दी तूड़ जाती है अगली जो point हम देखेंगे दोस्तों वो है thickness के बारे में होता क्या है दोस्तों जब आप granite का इस्तमाल करना चाहते हो तो उसका thickness आपने ज़्यादा ही रखना जरूरी होता है क्योंकि market में बहुत ही ज़्यादा variety के marble granite available होती है तो उसके जो थिकनेस है वो 18-25 mm तक के वैरी करती जाती है जितनी कम थिकनेस के आप granite की shit लोंगे वो बहुत ही जल्दी तूटने की chances होता है और उससे आपके पैसे पूरी तरह से waste हो जाते है तो दोस्तों कम से कम आप 17-20 mm का जो थिकनेस का granite है उसका ही इस्तमाल कीजे जिससे आपके पैसे तो थोड़ी ज़्यादा जाएंगे लेकिन जो आप granite लगा रहे हो उसकी life काफी ज़्यादा रहेंगे ठीक है तो आपने याद रखना है कि आपने अच्छे थिकनेस का granite लेना है अगला टेस्ट है दोस्तों color test जब भी आप दोस्तों granite लेते हो तो सबसे पहले आपने जो देखना होता है वो होता है color color के साथ साथ आप हमेशा pattern पर ध्यान देते हो लेकिन दोस्तों color बहुत ही important है जितना भी possible हो आपने natural color पर ही ध्यान देना चाहिए क्योंकि होता क्या है कि market में कई सारे granite पर polishing की जाती है जिससे कि वो दिखता कुछ अलग है और होता कुछ अलग है मतलब उससे क्या होंगा दोस्तों कि ज़ादा दिन बाद में उसका color जो है फेड वो फेड ओने लगता है डल होने लगता है तो दोस्तो आपने पुरी तरह ध्यान देना है कि आपने natural granite color ही लेना है आपने polish वाला granite नहीं लेना है जितना possible हो आपने natural color का ही granite लेने का कोशिश करो दोस्तो जो color आपको सामने से दिखता है वही color आपको पीछे से भी दिखना चाहिए मतलब अगर आपका granite सामने से ज़्यादा colorful दिखता है और पीछे से कम colorful दिखता है तो वो granite दोस्तों polish किया हुआ है अगर पीछे का जो भाग है वो उस पर थोड़ा पानी दाल कर साप कर लीज़े दोस्तों जिससे कि आपको दिख जाएंगा कि सामने का color और पीछे का color ये सेम है या नहीं जिससे कि आप एक अच्छा color चूज करने में और real natural granite चूज करने में आपको बहुत ही मदद होंगी तो पानी दालने के बाद आपको सच्चाई पता चल जाएंगी दूसरी टेस्ट यह है दोस्तों कि अगर आप किसी कपड़े को rocket या petrol में दुबा कर उससे granite को पोश्टे हो जो फ्रंट आया मतलब जो उपर का surface उसे पोश्टे हो तो अगर कोई coating होंगे उस पर कोई color होंगा कोई chemical होंगा तो वो उस कपड़े को लग जाएंगा मतलब आप समझ जाओंगे कि उस granite पर coating किया है उस granite पर coat किया है जो की नकली है तो वो granite आपने नहीं लेना है अब अगला जो test है दोस्तों वो है scratch test इसके लिए आप क्या कर सकते हैं दोस्तों कि आप या एक कोई सिक्का या कोई चाबी जो है उससे granite के जो उपर का surface है उस पर scratch करके देखिए ठीक है अगर उस पर बहुत ही जादा scratch आ रही है और वो आखों से दिख रही है तो वो बिल्कुल भी मतलिचेगा क्योंकि जब हम granite को kitchen material यूज करते हैं कई सारे हमें काम करने पड़ते हैं तो जिससे scratch लग जाते हैं तो दोस्तों कुछ दिनों लेना नहीं है उसे आप पूरी तरह आवाइट कर दीचे जो granite आप लेने वाले हो उस scratch resistance होना बहुत ही ज़रूरी है अब जो next test है दोस्तों वह acid test जैसे कि आपको पता है दोस्तों कि हम granite का इस्तमाल आप kitchen में करते हो kitchen में अलग-अलग तरह का पकवान बनता है तो अगर क लिम्बू का रस होता है उसे उस granite पर दालके देखना है और उसका reaction क्या होता है उसे observe करना है अगर आपको दुकांदर granite पर यह test perform नहीं करने दे रहा है तो थोड़ा सा तुकड़ा घर पर लेके आईए दोस्तों और उस पर test कीजिए क्योंकि यह बहुत बड़ी बात है दोस्तों कि आप जो भी granite लेने वाले हो वो सालो साल चलने वाला है तो उस sample को आप घर पे लेके आईए और उस पर उस test को perform कीजिए जिससे को आपको पता चलेंगा कि acidic food का उस पर क्या प्रभाव किरता है तो दोस्तों यह अपनी basic test है जो हमने किया है जिससे आपको पता कि granite पर किस तरह के परिणाम होने वाला है उसकी quality क्या है और एक दोस्तों बात ही है कि अगर आप उस पर water cut करते हो तो उस पर भी आप काफी कुछ test कर सकते हो जब आप granite choice करने जाते हो तो showroom में कुछ छोटे छोटे pieces होते हैं उससे आप granite choice कर लेते हो लेकिन दोस्तों आ होती बड़ी धोकेदारी हो जाती है इसलिए कभी भी आपने showroom में जो बड़े-बड़े pieces होते हैं उसे ही देखना है छोटे-छोटे pieces को नहीं देखना है ठीक है जिससे कि आपको पता चल जाएंगा कि यह granite का pattern कैसा बनने वादा है और generally यह बात होती है कि जो भी लोग granite purchase करने जाते हैं तो उन्हें site पर ले जाया जाता है उसे cutting की जाती है और उसके बाद में इसका इस्तमाल किया जाता है ठीक है जैसे कि हम windows फ्रेम के लिए करते हैं डोर फ्रेम के लिए करते हैं इस तरह से आपको उसे देखना जरूरी होता है जब दुकानदार को आप direct cutting के लिए measurement देते हो तो आप अपने जरूरत के अनुसर उसे बताईए ठीक है तो उसे आपका फाइदा क्या होंगा दोस्तों कि अगर आपको छोटी सी जगा में granite लगाना है तो आप उसे size बता दीजिए जिससे कि वह आपके requirement के according cutting करके granite देंगा तो उसे आपके पैसे भली थोड़ी से दुकांदर को जादा जाते हैं लेकिन और अगर आप बड़ी शिट लेने जाते हो तो उसके मुकाबले आपकी पैसे कम जाते हैं और जित्ता जरूरत है उत्ता ही material आपको मिलेंगा तो वेस्टेज भी नहीं होता है और अगर आपकी site बड़ी है तो आपने क्य और cutting में वेस्टेज मतलब आपके पैसे भी वेस्ट हो रहे है तो इस तरव आपने धायन देना है कि जितना जरूरी है उतना ही granite आप लेकर आईए जिससे कि आपके पैसों का बच्चत होंगी अब आखरी बात दोस्तों जो important वाई मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब भी आप granite लेते हो दोस्तों तो आपने एक दो दुकान में जरूर जाना है वहाँ पर rate का inquiry करना है क्योंकि rate में variation होने का chances बहुत जादा होता है क्योंकि जो थोड़े बहुत patterns कम जादा होते हैं उसके वज़े से rate में भी कम जादा परिनाम होता है ठीक है तो आपने कम से कम thickness नहीं लेनी है इस बात पर भी धैन देना होता है ठीक है अगर आप बहुत ही बारिक वाला शिट लेने जाओंगी तो वो आपको कभी भी long time नह लेकिन thickness कम है तो भी price अपको कम मिल सकती है तो हमेशा कीमत की तरफ मत देखिएगा rate होना चाहिए लेकिन quality भी हमें अच्छी मिलने चाहिए ठीक है दोस्तों तो जादा से जादा दुकान पर जाईएगा और quality चेक कीजिएगा और उसके बाद ही आपको जो color पसंद है उसे लेचिए और जाएगा और था जेगा जादा लेकिक है